कि हालो हलो हलो वन टूफॉर लोग करता हूं कि आप सभी लोग बढ़ी है मैं भी यहां पर मोझ में बच्चों हम लोगों के पास बूस्टर बैच में अभी तक हम कैपिटल बस्टिंग कम्पीट कर चुकों है और अब चुकर हम कितने बच्चों ने राइटिंग में कोश्चन के के कर्ड़ी तैंक और यह कह रहा है अपर लिझा है ईक वार है हुआ ही ठी तर्णु इचिंगर लिए हैं तंक सथर नमस्ते और अधे कर लिए हैं दो बाकी है मैंने कर लिये रमेश ने कर ली चिराघ ने कर axe पढ़ा रहा था कुछ समझ में नहीं आ रहा तभी आपके लेक्टर में आया हूं कि आफेमी पढ़ लेता हूं दो करे हैं आधे कर लिए पूरा कर लिए बहुत ही बढ़िया त्या क्या आपनों को ऐसा लग रहा है कि बूस्टर से कुछ बेनिफिट हो रहा है या डिवीजन वहुत फास्ट था स्पीड में हो पा रहा है जिसमें शायद बहुत जयादा टाइम लग जाता गुट मॉर्णिंग सर बड़े की शुरुआत आपकी क्लास के साथ याज एपी बड़े बेटा सर कल वाली टी-शिर्ट में आए हैं अब एक कल वाली दूसी थी दूसी ये कलर अलगे बैटे अरे सर बीच में ब्रेक दे लेना ओके सर बूस्टरी बैनिफेट शेल कॉन्फिडेंस के लिए बहुत बड़िया है थियोरी से जो भी आएगा तो एक थियोरी का लेक्शर आएगा पूस्टर के बाद वह देख लेना उससे काम हो जाएगा ठीक है तो हम लोग विदाउट वे कविएसा को सक quests वाला करते हaghetti खांए ठीक है तो मैम डियेया पास channel रहा ही स्टार्ट करें और हमारे पास चैट फॉमуть अब बंद बच्छे हैं जो घेसे के साथ लाइक बड़ी करते रही है आप अगर लाइक करते हैं तो उससे ज्यादा फैल ये वीडियो शायद ऐसा कुछ पश्च होता होगा मतलब मेरे मेरे उपनी मालूम क्योंगे मैं सब चीज़ों में दिमाग नहीं लगाता तो उससे वीडियो ज्यादा प्ल्टी तो ज्यादा लोग उसको देख पाए में हाद मैंनेजमेंट औव वर्किंग कैपिटल चैप्टर नंबर फौर है हमारे पास इस पर्मानेंट का मतलब है कि इतनी working capital तो पूरे साल हमें चाहिए चाहिए, जैसे मान लीजिए मेरे को एक महीने का stock तो हर पूरे साल चाहिए की चाहिए, तो यह permanent हो गई, और कभी season में मुझे 2-3 महीने का stock रखना पड़ता है, तो जो additional है वो temporary working capital कहलाती है, अब इस chapter में हमारे सामने scenario क्या रहता है, देखे, हमारा जो business है, उसमें एक हो गया source of fund और एक हो गया application of fund, application of fund के अंदर हमारे पास एक हो गई fixed assets and investments, यह हमने capital budgeting में कर लिया, इसके बाद में हमारे पास आती है working capital जिसके अंदर हमारे पास debtors से related policy, creditors से related policy, cash से related policy, cash and bank, और stocks से related policy रहते हैं, तो stocks से related policy FM में नहीं है, region being, EOQ, ROL, यह सारी चीज़े costing में cover हो जाती है, cash and bank के लिए इन्होंने cash budget दिया हुआ है, creditors और debtors, creator और debtor receivable में, और overall working capital हमें कितनी चाहिए, यह हम working capital management में पढ़ते हैं, तो यहाँ पर हमारे सामने scenario क्या आएगा, बेसिकली हमें सोर्सी जो fund से पैसा मंगवाने है, funds मंगवाने है, ठीक है, अब मानदी जे fish assets और investment में 80 करोल उपे invest होने हैं, तो यह हमें पता चल गए, अब हम जानना चाहते हैं कि working capital में कितना investment हमें चाहिए, तो working capital के अंदर कितना investment चाहिए, इसका estimation करना होगा, projection करना 25 करोल उपे चाहिए, तो पहले हम estimation करेंगे, उसी basis पर हम sources of funds से पैसा मंगवाने हैं, या तो equity share issue करके, preference share issue करके, debt के basis पर किसी भी तरीके पैसा मंगवाने हैं, तो पहले हमें estimation करना होगा कि आखिर हमें working capital कितनी चाहिए, तो जैसे यहाँ पर 80 CR, इसके लिए 5 CR, तो 85 CR हम ल method number 1 है, operating cycle या working capital cycle method और दूसरा है component wise estimation या फिर quantitative estimation method, सबसे पहले हमारे पास रहता है, operating और working capital cycle method, यह cycle कहता है कि देखो, हमारे पास जो raw material है, उसका कुछ storage period होगा, तो raw material का storage period इसको हम कहते हैं, आर, तो raw material का storage period हमने ले लिया, कि 30 दिन तक हम raw material को store करते हैं, ठीक है, फिर आता है WIP conversion period, यह factory के अंदर WIP कितने दिन में finished goods में convert हो जाता है, इस बात को कहता है, तो मान दीजिए हमारे पास जो WIP है, वो finished goods में convert हो जाता है, 20 दिन में, तो 30 days का raw material storage है, 20 दिन का WIP conversion है, अब finished goods बन अंते के साथ तो sale हो नी जाएगा, वो भी showroom में या फिर आपके warehouse में कुछ दिन तक रखा रहता है, आपने देखा होगा कि जो गाड़ियों का showroom होता है, उस पे गाड़ियां खड़ी रहती है, तो कोई गाड़ी 10 दिन में भी पिक सकती है, 20 दिन में भी 25 दिन में भी, और क्रेड़िट पर भी जा सकता है, अगर आपने क्रेड़िट पर दिया है, तो debtors को भी आपने कुछ दिन के लिए उधार दे दिया, तो debt collection period मान लिए हो गया, 40 दिन, तो raw material का storage period R, WIP conversion period W, finished goods का storage period F, और debt collection period D, इन चारों को हम जोड़ देंगे, R plus W plus F plus D, इन सब में हमारा पैस पैसा रुका हुआ है, raw material पैसा रुका हुआ है, WIP में हमारे investment है, finished goods में investment है, data के पास हमारे पैसा ब्लोग हो गया है, तो ये सारे के सारे चोड़ देंगे, और इसमें हमें support करते हैं creditors, तो creditors का payment period मान लिए 30 देज है, यानि 30 दिन का हमें उधार मिल जाता है, तो ये हमारे को support करेगा current liability है, तो RWF4D के period current assets है, और creditors ये payable हमारे लिए current liability है, तो इसे minus करेंगे, हमारे पास cycle निकल करा जाएगी, कि operating cycle कितने दिन के 90 days की, अब कुछ questions में तो operating cycle दी हुई होती है, period दी हुए होते हैं, और कुछ questions के अंदर period आपको निकालने के लिए बोला जाएगा, तो अगर आपको period निकालने के लिए बोला जाएगा, तो हम periods को कैसे निकालेंगे, इसका बिल्कुल simple सा तरीका है, कि जिस भी चीज का period निकालना है, उसका average उपर रखेंगे, और उससे related term को denominator में रखेंगे हम लोग, जैसे हमें raw material का storage period निकालना है, तो average raw material stock आपके पास उ raw material को हम लिंक करेंगे raw material consumption के साथ, तो उपर raw material का stock average और नीचे raw material consumption multiply with 365, WIP को हम लिंक करेंगे cost of production के साथ, तो average WIP stock divided by cost of production multiply with 365, finished goods को हम लिंक करेंगे COGS के साथ, cost of goods sold, तो finished goods का stock average और denominator में COGS multiply with 365, debtors को हम लिंक करेंगे credit sales से, और creditors को लिंक करेंगे credit purchase से, तो average receivables divided by credit sales, average payables divided by credit purchase, multiply with 365 करते जाएंगे, अगर आप multiply with 365 नहीं करना चाहते, तो denominator में annual की जगे daily लिखना होगा, कि एक दिन का raw material consume कितना है, तो अगर आप annual लिखते हैं, तो multiply with 365 करते हैंगे, multiply with 365 करना जदा आसान है, तो हमारे पास period अगर निकालने की मैं बात करूँ, तो बच्चे इसके formula पर यह सोचते हैं, सर्फ formula कैसे आदोगा, बड़ा simple है, raw material का average उपर raw material consumption नीचे, WIP का average stock उपर cost of production नीचे, finished goods का average उपर COGS नीचे, debtors का average उपर credit sales आपके पास नीचे आजएगे denominator में, और credit period की अग पर इन सब का average रहेगा multiply by 365, यह हमारे पास operating cycle निकल कर आजएगी, अब working capital का estimation कैसे करेंगे, मानली कि हमारे पास operating cycle आगई, कि 90 दिन की operating cycle है, तो हमें लेनी है annual cost, कि पूरे साल की आपकी cost कितनी है, तो हमारी annual cost है, मानलो 3,65,000, अब question पूछेगा working capital बताओ, तो बड़ा simple सा तरीका है, annual cost 365,000 है, यह पूरे साल की cost है, तो एक दिन की cost कितनी होगी, 365 से divide कर दिया, तो एक दिन की cost हागी, आपके पास 1000 रुपे, हमें 90 दिन की cycle के लिए पैसा चाहिए, 90 दिन की cycle में हमारा पैसा लगेगा, फिर वो cycle गूमती रहेगी, debtor, पहले हम raw material इस्टोप रखें आपको पैसा चाहिए होता है, तो 365,000 divided by 365, 1000 हमारे पास एक दिन की operating cost आ गई, आपकी cycle 90 देच गिये, तो आपके पास working capital 60,000 रुपे की होनी चाहिए, इसके इलावा ICI कभी देता नहीं है, पर अगर आपको desired cash बता दिया जाए, कि हम 10,000 का cash रखना चाहते हैं, अपने पास हम दो, question अगर desire cash की कोई बात नहीं करता, तो कुछ जोड़ने की ज़रा नहीं है, दूसा formula आता है, हमारे पास के annual operating cost ले दीजिए, कितनी है, 365, और ये निकाल दीजिए, कि एक साल में कितनी cycle घूम रही है, एक साल में कितनी cycle घूम रही है, तो जैसे 90 दिन है, तो यह हो गया 9 9, 4, 360, 4 cycle हो गही है, 4 approach, 4 approach, 4 point something हुआ, तो एक साल में 4 cycle हुमेंगी, हमें सिर्फ एक cycle का पैसा चाहिए, तो 365 divided by 4, ये approach आपके पास 90,000 के आसपास आ जाएगा, ये 4.0 something आएगा, तो तरीके हमारे पास निकालने के, annual operating cost divided by 365, multiply by cycle, दूसरा तरीका है, annual operating cost को number of cycle से divide कर दीए, ये हमारे पास operating cycle method है, पहले हम operating cycle method के question देखेंगे, operating cycle method का एक question तो आता है ये, bbq 24, इसमें सब कुछ हमें निकाल रहा है, question देखते है, following information, it's forecasted by R limited for the year ending 31st March 23, balance edge at 31st March 23, balance edge at 31st March 22, तो ये हमारे पास opening balance है, 22 वाले, और 23 वाले हमारे पास closing balance है, ठीक है, raw material का opening closing दे दिया, WIP का opening closing, finish goods का opening closing, सब कुछ लैक्स में, receivables और payables का opening closing दे दिया, तो basically हमें इन सब का average निकालना है, divided by 2, तो ये हमारे पास हो गया, 65 plus 45 divided by 2, इसका average आगिए 55, 51 plus 35 divided by 2, इसका average आगिए 43, 60 plus 70 divided by 2, 65, 112 plus 135 divided by 2, ये आगिए 123.5, इसके बात में हमारे पास 68 plus 71 divided by 2, ये आगिए 69.5, तो इन सब के average चाहिए, अब जब हमें R निकालना होगा, तो raw material का average उपर रखेंगे, denominator में रखेंगे raw material consumption, WIP के लिए WIP का average रखेंगे उपर, cost of production रखेंगे denominator में, finish goods के case में finish goods का average stock रखेंगे numerator, और COGS रखेंगे denominator में, और receivable और payable के लिए credit purchase और create sale का इस्तमाल किया जाएगा, अब जब देखते हैं, question ने हमें बताया, annual purchase of raw material, all credit, तो यह जो purchase है, यह payables के काम आ जाएगी, तो अगर हमें payables का, यानि creditor का period निकालना है, तो payables का average है 69.5, credit purchase है 400, multiply by 365, इसके date निकल कर आजेंगे, 69.5 divided by 400, multiply by 365, या 63.41, तो आप round of भी कर सकते हैं, 63.41 है, तो 63 कर दो, चाहो तो 63.41 की लिखलो, कोई लिकत नहीं है, creator के date निकल गए, cost of production है, यह WIP के काम आ जाएगी, तो WIP का average है 43, cost of production है 450, multiply by 365, 43 divided by 450, multiply by 365, या आगे 34.87, तो यह 35 आ गया, तो इसका आगे 35, इसका आगे 63, ठीक है जी, फिर दिया हुआ है COGS, 525, COGS काम आएगा finished goods के average में, तो हमारे पास finished goods का average है, 65 divided by 525, multiply by 365, 65 divided by 525, multiply by 365, यह हो गया 45.19, तो 45, यह 45 आगे finish goods का, इसके बाद annual operating cost दी है, वो working capital निकालने के काम आएगी, sales दी है credit पर पूरी ही पूरी, 585, तो sales आ जाएकी receivables के लिए, तो receivables का average है 123.5, और यह है हमारे पास 585, multiply by 365, यह आगे 123.5 divided by 585, multiply by 365, यह निकला है 77.05, तो 77 days हो गया, अब हमारे पास raw material का period रह गया यह भी, तो question ने हमें raw material consumption यहाँ पर नहीं दिया था, तो raw material consumption नहीं दिया हुआ, कोई बात नहीं, आपके पास raw material की purchase है, raw material का opening stock है, और raw material का closing stock है, तो बताइए, opening stock plus purchase minus closing stock equals to raw material consumption, तो हमें raw material consumption निकाल के दिखानी पड़ेगी, opening stock 45 lakh, purchase 400 lakh, closing stock 65 lakh, यह हमारे पास consumption आ जाएगी, 45 plus 400 minus 65, 380 lakhs, इसको link कर देंगे raw material के average period से, जो हमारे पास था 55, तो 55 का raw material का average है, divide by 380, multiply by 365, यह raw material का period आपके पास निकल कर आ जाएगा, यह हो गया, 52.82 तो 53, यह 53 आ गया, तो अब हमारे पास ही सारे data आ गए, operating cycle आ गई, 187, पहली requirement थी operating cycle निकालो, फिर था number of cycles निकालो, तो number of cycles के लिए 365 days में कितनी cycle होंगी, अगर एक cycle 147 days की है, तो 365 divided by 147, तो 365 divided by 147 number of cycles आगे 2.48 times, ठीक है, अब दीस रब कुछ है, working capital निकालो, अब आपकी मर्जी है, दो formulae, आप या तो जित्ती भी operating cost है, 325, इस 325 को कह दो, कि ये 365 days की है, तो 147 days की कितनी होगी, यहाँ आप कह दो, 325 की operating cost है, 2.48 cycles के लिए, पूरे साल में 2.48 cycles को आपकी घुम रहे हैं, हमें एक cycle के लिए चाहिए, तो एक cycle की cost कितनी होगी, 325 divided by 365, multiply 147, यह आगया 130.89, तो 131 lakh, और यहाँ से निकाले, 325 divided by 2.48, तो यह भी आगया 131 lakh, काम खता, तो एक तो यह question आता है, यह 10 number का question है, यह 10 number में पूछा जाएगा, क्योंकि सारे PB8 निकालनी है, फिर cycle निकालनी है, फिर number of operating cycle, और फिर working capital requirement, एक question आता है, बड़ा ही famous ह यह 3 वार exam में आचुका है, copy paste figure आता है, बिल्पुल entity जाता है, copy paste, कोई difference नहीं आता है, इसमें, इसके अंदर period हमें खुद दिये गए हैं, और यह भी 10 number में पूछा जाता है, raw material storage period 55, WIP conversion period 18, finished goods storage 22, debt collection period 45, creditor payment period 60 days, ठीक है दी, यह आ गया, अब अता ही cycle कितनी होगी आपके पास, 55 plus 18 plus 22 plus 45 minus 60, cycle होगी 80 days की, ठीक है दी, पहला point operating cycle period 80 days आ गया, दूसरा कहे रहे है number of cycle कितनी होगी, कहे रहे हैं, पूरे साल में 360 दिन लेके चलना, तो 360 दिन, एक cycle 80 दिन में, तो 4.5 cycles हो जाएंगी, logi number of cycles यह आ गया, बहुत ही simple है, मेरे साफ से 5 number से उपर किसकी words नहीं है, पता नहीं है, क्यों इसको दस नमबर में पूछता है, मेरा अपना person मानना यह है, कि यह 5 number में आ सकता है, अच्छा एक आप लोगों की दिमाग में आता रहता है, कि application based MCQ कैसा हैंगे, मैं आपको बत C, 80 days, और D, 105 days, अब आपको सिर्फ यह बताना है, असी दिन सही answer है, तो यही question हमारे application based MCQ बन जाते हैं, बस फायदा ही होता है, आपको final answer भी आपके सामने होता है, कि final answer इन चार में से एक है, तो question को calculator पे यह रफ्ट पे solve करिए, और final answer को बता दीए, working करने के लिए बोलता ह आप जो खर्चा होता है, उसके अंदर से depreciation को exclude कर देते हैं, यहाँ पर operating cost दी है, including depreciation 210, तो 21 lakh की आपकी cost है, 210,000 इसमें से depreciation है, इसको हटा दीए, 21-2.1, इसका मतलब 18.9 lakh आपकी cash cost है, तो अब हम जो working capital निकालेंगे, वो 21 lakh पे नहीं, बल्कि 18.9 lakh पे निकालेंगे, तो कह working capital निकालो, अब दो तरीके है, 18.9 lakh की cost, 360 days की, तो 80 days की कितनी होगी, या फिर 18.9 lakh की cost है, साड़े चार साइकल की, तो एक साइकल का खर्चा कितना होगा, कि पूरे साम में 4.5 साइकल है, तो 18.9 डिवाइट वाइट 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 यह ह के 3 पॉइंट यह है, हमार पास, 80 days, 4.5 times, 4,80,000, अब आगे कहानी question ने बताइए, क्या रहा है, the company is a market leader in its product, company market leader अपने product की, there is virtually no competitor in the market, based on market research, it is planning to discontinue sales on credit, हम credit पर sale करना बंद करने की सोच रहे है, and deliver product based on prepayment, thereby it can reduce this working capital requirement substantially, अगर आप देखो credit पर बेचना बंद कर दोगे, यानि debtors को आप उधार देना बंद कर दोगे, तो obviously debtor वाला जो portion है, वो आपका खतम हो जाएगा, आपकी working capital कम हो जाएगी, कहरें what would be the reduction in working capital, working capital में reduction कितनी होगी, तो बड़ी simple सी बात, आप ये देख factors चले जाएगे, तो कितनी reduction होगी आपकी working capital में, 45 दिन की working capital आपकी reduce हो जाएगी, तो 18.9 lakh है, 360 दिन के लिए operating cost, जिसमें से 45 days की आपकी cost लगनी बंद हो जाएगी, तो आपकी 2 lakh 36,250 की working capital reduce हो जाएगी, तो 45 दिन की आपकी reduction हो जाएगी, इसका दूसरा तरीका ये होता है, क तो आपकी cycle किती हो जाएगी, जभी 45 दिन हट जाएगे, तो 45 दिन हट गए, 80 में से, तो आपकी cycle हो जाएगी 35 दिन की, 35 days, तो आप क्या करो, पहले 35 दिन की working capital निकालो, कितनी है, और 35 दिन की working capital निकाल कर, 4,20,000 में से उसका difference देख लो, तो मुझे रखता है, ये जादा आ प्राइट का आपको गर्ण के लिखा दिया है, ये simple तरीका है, ठीक है, तो ये हमारे पास ये ही दो question है, operating cycle में से आएगे, तो इन ही दोनों में से कोई एक question आएगा, और कोई question है, ये इस method में, इसके बाद हमारे पास आता है, component-wide estimation, अगर किसी को, कोई question है, अगर किसी का क हाँ, हाँ, जी, ऑपरेटिंग cycle में किसी भी तरीका का कोई डाउट, बेटा, operating cycle का मतलब, एक बार में हमारा business, पूरा घूम के, cash किते जिन में generate करता है, यानि, start करके, पैसा फसने से, last तक कितने में आएगा, अब, आर्टीपी, देखो, आर्टीपी के जो question है, आर्टीपी में separate डालने वाला हूँ, तो आर्टीपी के question आप आर्टीपी की वीडियो में देखना, यहाँ पर उसको हम discuss ने करेंगे, वो additional और आपके लिए bonus point हो जाएंगे, ठीक है जी, ओके, आगे बढ़ते हैं, done, अब हमारे पास दूसरा है, component-wide estimation, component-wide estimation के अंदर question आपको यहाँ तो income statement खुद देगा, यहाँ फिर आपको income statement बनाना पड़ेगा, आप income statement बना लेंगे, projected income statement और उसके बाद में आप estimation of working capital करेंगे, तो estimation of working capital बड़े simple तरीके से होगा, अब हम एक एक आइटम को लिखेंगे, कि current assets में raw material कितना है, WIP कितना है, WIP के अंदर अगर यहाँ तो question percentage खुद बताएगा, नहीं बताएगा तो material की percentage 100 और labor overhead की percentage 50% मान कर चलेगे, इसके आप finished goods की valuation, debtor, कोई भी prepared है, cash bank, other current assets, total A आ जाएगा, फिर हम creditor, outstanding, कोई provision है, वो सब लिख देंगे, हमारे पास total B आ जाएगा, A में से B माइनस करेंगे, हमारे पास आ जाएगी working capital, इसके बाद में question कई बार कह देता है, कि पहले working capital निकालो, और यह मान के चलो, हमें 10% का contingency के लिए रखना है, मान लो हमारी working capital आगी 10 लाग, तो question कह रहा है, हो सकता है, 10% contingency है, कि हो सकता है, कि हमारे पास 10% working capital जादा की, या 10% working capital कम की ज़र्वत पड़े, तो कम की ज़र्वत पड़ेगी, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ज़र्वत पड़ेगी, तो हमारे पास fund की shortage हो सकती है, तो हम safety margin, या provision for contingency को add कर देते हैं, अगर question बोलेगा तो, तो जैसे 10% बोला, तो 8 lakh रुपे add करके, इसको 11 lakh कर देंगे, ठीक है, इसमें जो point आएंगे, वो point में आपको बता देता हूँ, सबसे पहरली चीज, हमारे पास जो raw material है, वो raw material consumption के basis पर valued होगा, WIP हमारे पास separate material labor overhead अलग-अलग आ जाएगा, material 100 labor overhead 50%, finished goods हमारे पास COGS पर valued होगा, यह cost of production पर आप कह सकते हो, debtor हमारे पास, जो भी हमारी cost of sale होगी, credit, उस पर हम निकालेंगे, debtors के लिए दो option है, कि या तो credit sale की cost पर निकाल लो, या फिर credit sale पर निकाल लो, तो दोनों option study mat में दिये हो हैं, दोनों पर पूरे number हैं, हम cost लेके चलेंगे, क्योंकि हमें यह जागना है, हमारा कितना पैसा तो हमाई तो cost फसेगी, total sale हमारा पैसा नहीं फसता, हमारी सिर्फ cost फसती है, उसके उपर profit जोड़का total sale आती है, prepaid में कोई रिक्कत नहीं, cash bank कदर इन सब में कोई रिक्कत नहीं, अब एक point आता है, इसके अंदर depreciation, तो depreciation के case में, point number one है, कि depreciation कभी भी prepaid या outstanding नहीं हो सकत तो किसी भी case में depreciation prepaid या outstanding नहीं हो सकता, क्योंकि उसकी payment ही नहीं होती, outstanding या prepaid वो चीज हो सकती है, जिसकी कोई due date हो, तो depreciation तो एक simple entry है, कि हमारे पास depreciation डेविट, to fixed assets account, उसकी कोई cash payment तो है नहीं, तो पहले depreciation डेविट, to fixed assets कर दिया, उसके बाद में profit and loss account के अंदर, pre cash payment ही नहीं है, बाकि सारी चीजों की cash payment होती है, तो इसलिए प्रिपेड या outstanding के अंदर consider नहीं होगा, point number one, point number two, हमारे पास working capital की दो approach चलती है, एक total approach और एक cash cost approach, तो total approach क्या कहती है, total approach कहती है, तो प्रिपेड और outstanding तो depreciation नहीं हो सकता, लेकिन हम valuation के लिए, depreciation को consider करेंगे, valuation के शिची, देखो raw material के अंदर कोई depreciation का case नहीं, WIP के अंदर आपके पास में material labor overhead आएगा, तो यह जो overhead वाला section है, इस overhead में depreciation को consider करेंगे, stock valuation के लिए, finished goods में depreciation को consider करेंगे, debtors की cost में depreciation को consider करेंगे, तो यानि depreciation consider होगा, WIP की valuation में, finished goods की valuation में और debtors की valuation में, तो valuation के लिए depreciation consider होगा, total approach में, और cash post कहता है कि मैं valuation के लिए भी depreciation को consider नहीं करूँगा, यानि मैं कहीं depreciation को consider करूँगा ही नहीं, तो हमारे पास, जो depreciation है, वो कोई भी approach हो, outstanding और prepaid तो हो ही नहीं सकता है, इसमें कोई approach का concept ही नहीं है, ये universal rule है, कि outstanding prepaid तो हो ही नहीं सकता depreciation, ठीक है, अब आती है valuation की बात, तो इस stock valuation accounting standard 2 के हिसाफ से, उसमें कहा जाता है, depreciation को consider कर दो, अब यहाँ पर working capital में दो approach है, कि हमारा cash कितना block हो रहा है, और हमारी total value कितनी block हो रही है, तो अगर total approach की बात करें, तो वो कहता है, WIP finish goods और debtor की जब आप costing करोगे, उनकी value निकालोगे, तो depreciation को consider कर लेना, और cash cost कहता है, कि depreciation को कहीं भी consider करने की कोई need नहीं है, तो ये दो approach हमारे पास चलेंगी, अब हमें exam में कौन सी approach लगानी है सर्फ, exam में जब तक question silent है, हम total approach लगाएंगे, यानि depreciation को consider करेंगे, valuation के लिए, और अगर exam में बोला जाएगा कि cash cost approach लगाओ, सिर्फ तभी cash cost लगानी है, यानि question cheek cheek के बोले cash cost लगाओ, cash cost लगाओ, तभी लगाएं अब हमारे पास valuation के अंदर total और cash cost, raw material stock दोनों में एक जैसे रहेगा, कोई फर्क नहीं, WIP में material एक जैसा, overhead के अंदर यहाँ depreciation होगा, total approach में, और cash cost में depreciation नहीं होगा, ठीक है, फिर finished goods की valuation में भी depreciation यहाँ पर होगा, यहाँ पर नहीं होगा, debtors के जो cost है, यहाँ पर depreciation प्रिपेड, overhead, cash bank, यह सब कुछ रहेंगे, प्रिपेड कोई भी depreciation नहीं हो सकता, तो दोनों जगे पर depreciation नहीं है, और ऐसे ही outstanding overhead में भी depreciation दोनों जगे पर नहीं है, तो outstanding और prepaid की अगर मैं बात करूँ, तो उसमें तो depreciation है नहीं, कहीं पर भी नहीं लग सकता, outstanding और prepaid कहीं cash goods में और debtors में, इन तीनों में total approach depreciation को consider करेगी और cash cost depreciation को ignore मार देगा, ठीक है, points, depreciation can never be outstanding और prepaid, okay, debtors can be valued on cost of credit sale, जो preferred है, suggested answer इसी से बन के आते हैं, और amount of credit sale, तो amount को छोड़ दीए, हम हमेशा credit sale पर valued करेंगे, उसकी cost पर, जब तक question ना बोले, अगर question खुद कह दे, कि debtors को sell पर valued करो, तो बात अलगे, वरना हम हमेशा credit sale की cost पर valuation करेंगे, depreciation and profit are fully ignored under cash cost, cash cost में तो depreciation पूली तर से ignore हो जाएगा, WIP की अगर percentage ना दी हो, तो material 100, labor overhead 50% लेना है, अगर कुछ specify ना हो, तो total approach लगाएगे, यानि cash cost तब ही लगाई जाएगी, जब question हम से बोलेगा, अब इसके बात में हमारे पास कुछ एक चोटे से point है, आजी आजाएगे, पहले मैं आपको working capital का question दिखाता हूँ, यह working capital का normal question है, बीबी क्यू 26, question पढ़ते हैं, on 1st January, the managing director of Noreen Limited wishes to know the amount of working capital that will be required during the year from the following information, prepare working capital requirement, production during the previous year 60,000 unit, it is planned that this level of activity would be maintained during the present year, तो 60,000 unit पहले बनाई थी, इस साल भी 60,000 बनाने बादे हम, okay, expected ratio of cost to sale price, raw material 60%, wages 10%, overhead 20%, तो यह हो 60, 70, 80, 90, बाखी का 10% कहां गया, बाखी का 10% profit है, तो raw material 60, यह 10, यह आगे आपके पास sale price दिया है, यहाँ पर 5 रुपे पर unit, 5 रुपे पर unit sale price है, तो 60% या नहीं, 3 रुपे पर unit हो गया material, 50 पैसे पर unit हो गया labor, एक रुपे पर unit हो गया overhead, और 50 पैसे पर unit हो गया आपके पास profit, ठीक है, यह 5 रुपे का हमने बाट दिया, raw material are expected to remain in store for 2 months, raw material 2 महीनी के लिए रहेगा, each unit is expected to be in process, process का मतलब होता है WIP, 1 month, तो एक महीनी के लिए WIP में रहेगा, raw material being fed into the pipeline immediately, raw material तो हम तुरन डाल देते हैं, यानि material 100% होगा, and labor overhead accrue evenly during the month, तो बाकी labor overhead लगते रहते हैं, finished goods will stay in the warehouse awaiting dispatch to customer for approximately 3 months, finished goods का storage period, 3 महीने का होगया, credit allowed by creditors 2 months, creditors हमें 2 महीने का उधार अलाओ करेंगे, credit allowed to debtors, debtors को हम 3 महीने का उधार देंगे, ठीक है जी, there is regular production and sales cycle, wages and overhead are paid on first of each month of previous month, तो जो हमारे पास labor और overhead है, वो पूरे महीने के, हम अगले महीने की एक तारिक को देंगे, तो एक महीने का उधार इनका भी हो गया, the company normally keeps cash in hand 20,000, cash balance हम 20,000 रखेंगे, you are required to prepare forecast statement, आजएगे, the finance manager is particularly interested in applying quantitative technique for forecasting, quantitative technique यानि component-wide estimation, सबसे पहले आप लोग बनाएंगे, projected income statement, raw material 60,000 unit पर 3 रुपे, 180, labor 50 पैसे पर यूइट आ गई, 30,000, overhead 1 रुपे पर यूइट आ गई, 60,000, total post आ गई, 270, profit 50 पैसे पर यूइट आ गया, या आगी, से, अब हमारे को निकालना है, कि भाई, हमारी पास, working capital कितनी होगी, तो raw material का इस्टोरिट पीडेट कितना दिया है, इकोशन ने, 2 months, ये लिजिए, 180 का raw material है, into 2 by 12, तो raw material, into 2 by 12, 30,000 का raw material का इस्टोक आ गया, फिर WIP में material 100%, material 180, labor और overhead 50% लेने हैं, तो material का 100 ले लिए, labor overhead ता 50%, अब देखे, WIP का period कितना है, एक महिना, तो 1 by 12, 1 by 12, ये हमारा WIP निकल करा गया, finished goods, हमारी COGS कितना है, यहां COGS और total cost एक ही figure है, 270, तो finished goods 3 महिने के लिए रखते हैं, 3 by 12, debtors को 3 महिने का उधार देते हैं, 3 by 12, cash balance 20, जारा गया, creditor हमें 2 months का उधार दे रहे, तो creditor को लेंगे, हम raw material पर 2 by 12 वा गया, इसके बाद में, outstanding labor और outstanding overhead, 1 by 12, 1 by 12, हमारे पास working capital निकल कर आ जाएगी, ये बिल्कुल simple pattern है, ये बिल्कुल आसान वाला pattern है, अब इसके बाद हमारे पास आता है, दूसरा question, bpq 37, the following annual figures, ये question हमने total approach से किया, पहला वाला, the following annual figures relate to xyz company, one minute, ये बिल्कुल आसान वाला पास आता है, okay, हादी, the following annual figures relate to xyz company, sales, 2 month credit per hour, sale की amount है 36 lakh, material consume 9 lakh है, wedged paid 720, cash manufacturing expense 960, admin expense 240, sale promotion 120 इनकी अंदर इनकी policy लिखे हुई है कितने दिन का उधार है ओके, the company sales its product on gross profit of 25% depreciation is considered as a part of the cost of production it keeps one month stock of raw material and finished goods and cash balance 1 lakh, assuming 20% safety margin, ignore WIP ठीक है जी, WIP नी लेना find out requirement of working capital of the company on cash cost basis अगर आपको cash cost basis पर लेना है तो depreciation तो हमें consider करना नहीं अब question ने का है कि हमारा GP 25% है depreciation consider हुआ है तो ये हमारे लिए irrelevant होगी बात क्योंकि हमें depreciation लेना ही नहीं है अब हम सीधे cash cash में जो खर्चे हैं उनको उठा लेंगे तो देखें हमारे पास क्या हैगा material 9 lakh, labor 720, overhead हमें excluding depreciation चाहिए तो question में cash manufacturing expense दिये हो है depreciation इसमें है नहीं ठीक है जी से जोड़ देंगे ये हमारे पास आज़ेगा CUTS फिर admin और selling को जोड़ देंगे और हमारे पास total cost निकल कर आ जाएगी तो इसका income statement ऐसा दिखेगा raw material, wages, manufacturing expense सिर्फ cash वाले फिर हमारे पास admin selling को आ जाएगे और हमारे पास cost of selling कल कर आ जाएगी बस इतना सा income statement अब question ने कहा है कि आपके पास cash cost जादा असान होता है उसमें depreciation को हटाओ सिर्फ cash cash वाले जोड़ते जाओ अब हमारे पास में question आगे कह रहा है ये ध्यान रखेगा ये question बड़ा famous है बच्चे इसमें क्या गलती करते हैं वो गलती बता देता हूं में बच्चे इस line को पढ़के न emotional हो जाते हैं कि 25% है अब 36 lakh की sale है 25% GPA इसका अंदर COGS कितना होगा 36 minus 25% 27 lakh और ये हमारा COGS हो गया जिसमें depreciation जुड़ा होगा है और अब जड़ा इन तीनों को जोड़के देखें कितना आ रहे हैं ये cash वाले है material 9 lakh 7.2 lakh वेज़ 9.6 lakh cash manufacturing 25.8 lakh आगए cash वाले ठीक है जी material labor and manufacturing अब अच्चे के थे 25.8 cash वाला है 27 total है तो depreciation 1.2 lakh होगा अब भाई depreciation निकाली क्यों रहे हो cash cost basis पर है तो बच्चे ये काम करने लग जाते हैं जिसका कोई sense नहीं है 1% हुए तो बेसिकली अगर cash cost है तो ये line पूरी तरीके से काट तीजिए इसको गुल जाईए सीधा सीधा question हो जाता है सीधा सीधा करते जाईए अब जो जो period लिया है वो ले लीडिये raw material और finish goods 1 month के थे तो raw material finish goods 1 by 12 finish goods 25.80 पर आएगा और debtor 29.40 पर आएगे यहाँ पर cost of goods sold और cost of sale अलग अलग है इसके बाद में debtor आगे 29.40 पर फिर cash balance एक promotion expense है prepaid creditor आगे purchase के उपर यह purchase आपकी आगे 9 lakh की इसके बाद में labor की outstanding manufacturing expense admin expense जितने भी outstanding है 1-1 month है ले लिए आपके पास total भी आगिया अब A में से B माइनस करेंगे working capital आजिएगा और उसके बाद में 20% safety margin को add कर देंगे यह add 20% safety margin working capital आगई तो यह total approach और cash cost के normal question है यह 5-10 months में exam में आपके बाद आजाता है इसके बाद एक concept आता है new company का exam में अगर नया business आजा है तो हम क्या गरेंगे तो working capital estimation chart of existing and new business देखेगा existing business के अंदर बड़ा simple सा concept है क्या होता है मानलो मुझे 10,000 unit बेचनी है और मेरा closing stock 10,000 unit है finish goods तो मैं अगर existing business हूँ तो existing business में हम यह मानकर चलते है कि opening stock equals to closing stock जब तक question silent रहे तो अगर question silent है तो यह मानते हैं कि opening closing stock एक बरावर है तो हमारे पास 1 lakh unit बेचनी है closing stock 10,000 है तो opening भी तो 10,000 होगा तो बताए पहले से ही 10,000 unit रखी है वो ही closing stock में चली जाएंगी तो ज़ितनी unit बेचनी है उतना ही production करना पड़ेगा एक लाग unit ही बनानी पड़ेगी अब factory में जाते हैं मानलो closing WIP 5000 unit है तो opening भी तो 5000 होगा तो हमें एक लाग unit बनानी है तो material labor overhead एक लाग unit के ही चाहिए हमें इसी तरीके से raw material store में अगर 15,000 kg closing गे तो opening भी तो 15,000 होगा तो जितना raw material consume होता है purchase of raw material भी उतनी ही होती है तो existing company में raw material purchase और raw material consumption एक बरावर होते हैं production of units और sale of units एक बरावर होते हैं क्योंकि opening closing stock एक बरावर हैं लेकिन जब नई company की बात आ जाती है तो ये opening finished goods, opening WIP, opening raw material zero हो जाता है क्योंकि हम नया business से start कर रहे हैं इस situation में जा देखे क्या होगा अगर 10,000 unit बेचनी है और 10,000 closing stock में चाहिए तो आपको दोनों ही बनानी पड़ेंगी बेचने वाली भी और finish goods वाली भी तो एक लाग 10,000 unit का आपको production करना पड़ेगा अब ये production होना है फैक्टरी के अंदर तो फैक्टरी में अगर closing WIP 5000 unit चाहिए और एक लाग 10,000 unit finish goods की चाहिए तो दोनों पर काम करना पड़ेगा तो यानि इस वाल row material, labor और wages एक लाग 10,000 completed units पर और 5000 WIP की units पर खर्चोंगे और row material की case में अगर हम देखे तो row material आपका जितना भी consume होगा उसमें closing stock भी extra purchase करना पड़ेगा तो row material purchase की अगर बात की जाए तो row material consumption प्लस closing stock of row material हमें खरीदना पड़ेगा क्योंकि opening stock of row material zero है, वो है ही नहीं तो यहाँ पर हमारे creditors बदल जाते है तो इसका income statement भी बदल जाते है और इसके creditors भी बदल जाते है question देखते हैं, कई बंचे पूछते हैं कि sir कहीं पर तो creditors में stock add हो जाता है कहीं पर add नहीं होता तो दोनों में क्या difference है तो existing company में add करने की ज़रत नहीं पड़ती लेकिन new company के अंदर add करना पड़ता है अब ज़र देखे बीबीक्यू 28 अनिजर लिमिंटेड निवली फॉर्म्ट कंपनी नई कंपनी है has applied to the commercial bank for the first time for finance its working capital requirement the following information is available about the projection for the current year estimated level of activity 1,4,000 completed units of production plus 4,000 units of WIP तो हमें 1,4,000 unit तो completed बनानी है 4,000 unit हमें WIP के बनानी है based on the above activity estimated cost per unit is raw material 80 रुपे labor 30 रुपे overhead 60 रुपे exclusive depreciation इसमें डैप नहीं है 170 की cost तो 200 में बेज देंगे raw material stock 4 week का रहेगा WIP 50% completion stage में है of conversion cost conversion cost का मतलब होता है labor and overhead but material is issued at the start of processing तो material सुरू में ही लग जाता है तो material 100% हो जाएगा तो भाई साव आप अगर नहीं भी बोलतें तो हम material को 100 labor overhead को 50% बानतें finished goods जो stock में रहेगा वो 8,000 unit है अब ज़रा देखिए आप WIP की units कित्ती बनाओगे 4,000 finished goods की unit कित्ती बनाओगे एक लाग चार जार इसमें से 8,000 units तो आपकी closing stock में रहेंगी balancing figure 96,000 आपकी sale हो जाएगी तो इसका मतलब आप एक लाग चार जार unit बनाएगे जिसमें से 8,000 closing stock में रहेंगी opening तो है नहीं हमारे पास तो 96 ही बेच पाएँगे तो हमारी sale 96,000 unit की होगी इसके बाद creditor lag in payment यह सारी चीज़र दी हुई है वो सब आजाएगी अब question के अंदर हमारे पास सबसे पहले हमें income statement बनाने तो आपको यह बास समझनी है कि हम जो finished goods है जो unit sold है और जो WIP है सब पर काम करना पड़ेगा 8,000 unit finished goods की है sold करेंगे 96,000 total 1,4,000 होगे है हमारे पास और WIP में है हमारे पास 4,000 unit उनके उपर भी काम होगा यह जो 1,4,000 unit है इस पर material 80, labor 30 और overhead 60 रुपीज लग जाएगे पूरे तो इस पर 100% cost लगेगी 80 रुपे, 30 रुपे और 60 रुपे लेकिन WIP की अगर बात की जाए तो इस पर material तो 80 रुपे लगेगा लेकिन labor overhead 50% लगेंगे यानि 30 प्लस 60 इसका 50% ही लगेगा यानि labor 50 रुपे और overhead 30 रुपे लगेंगे क्योंकि 50% लगने है तो इसका income statement बहुत important होता है तो अगर हम इसका income statement देखें देखें, raw material हमारे पास 96,000 unit जो बिकनी है प्लस 8,000 जो closing stock में रहेंगी प्लस 4,000 जो WIP में रहेंगी सब के उपर पूरा material लगेगा वो finish goods हो या WIP हो तो 1,8,000 unit पर पूरे 80 रुपे लगए ठीक है जी अग labor की बात की जाए तो 96,000 पर और 8,000 unit पर complete लगेगा लेकिन जो 4,000 unit है उन पर सिर्फ 15 रुपे लगेगा 30 रुपे नहीं लगेगा तो 1,4,000 unit पर पूरे 30 रुपे और 4,000 unit पर आधा लगेगा तो आपके पास 15 रुपे के साफ़ सारे या जाए 31.80 इसके आद overhead की बात करूँ तो 96,000 unit पर पूरे 60 रुपे 8,000 unit पर पूरे 60 रुपे लेकिन 4,000 unit पर आधे यानि 30 रुपे लगेंगे तो हमारे पास 1,4,000 पर पूरे 60 रुपे और 4,000 unit पर आधे लगेंगे यानि 30 रुपे लगेगे यह हमारे पास आ जाएगा, तो यह हमारे पास cost up to factory आ जाएगी, अब cost up to factory में opening WIP तो कुछ भी नहीं है, closing WIP है, closing WIP कितना है, 4000 unit जिन पर material पूरा 10 रुपे लगा है, labor 30 रुपे थी पर 50 रुपे लगी है, overhead 60 रुपे थे लेकिन 30 रुपे लगे हैं, यह दोनों आधे-धे लग चुए हैं, यह हमारे पास WIP माइनस हो गया, अब आ जाएगा cost of production, cost of production एक लाग 8000 unit है, जिसमें से 8000 unit यहीं पर रह जाएगी, उन 8000 unit पर material पूरा लगा है, 80 रुपे, labor पूरी लगी है 30 रुपे, overhead भी पूरे लगे हैं, 60 रुपे, तो 170 लगे हैं, उसकी valuation आ गई, यह आग हमारे को इतना सा कुछ करना पड़ेगा, yes बेटा, क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर opening stocks नहीं है, अगर opening stock होते, तो बड़ा simple था, जितना closing stock है, उतना ही opening stock माल लेते, तो मैं 5 लाग रुपे जोडता है, और फिर 5 लाग माइनस करता, कोई जरू होती नहीं है, figure त होते हैं, working capital पर, income statement में क्या करना है, raw materials सब के उपर, labor, फिर overhead, WIP पर जितनी percentage बोले उतना, बाकी पर complete, फिर cost अप्टू factory आएगी, closing WIP माइनस करेंगे, फिर cost of production आएगा, closing finish roots माइनस करेंगे, फिर COGS आ जाएगा, और profit जोड़ कर बेच नहीं है, अब हमारे पास working capital निकालन WIP निकालने की जड़रती नहीं है, आपने अभी निकाला है, पांचलाग रुपे, और finish roots भी निकालने की जड़रती नहीं है, 1360 है, तो WIP और finish roots सीदे आ जाएगे, 5 लैक और 1360, debtor, total cost हमारी है, 163, 20,000, debtor है, 8Y52 लिख दिये, cash balance सा लिख दिया, कोई दिकत नहीं है, outstanding labor है तो 3180 का 1.5B के लिख दिया, अब page फसेगा आपका creditor में, ये जो हमें raw material दिया हुआ है income statement में, ये है raw material consumed, पहले क्या होता था, कि raw material consumption और purchase एक परावर थे, तो जितना consume होता था, उसी पर closing stock raw material का निकल जाता था, उसी पर creditor निकल जाते थे, लेकिन आप तो purchase अलग है, तो आपको अब यहाँ पर पहले purchase निकालनी पड़ेगी, purchase कैसे निकालेंगे, raw material consumption, plus closing stock of raw material, consumption कितनी है, 86,40,000, plus closing stock कितना है, वो आपने अभी निकाला है यहाँ पर, 6,64,615, 6,64,615, तो हमें कितना समान खरीटना पड़ेगा, 86,40,000, plus 6,64,615, आपको 93,4,615 की purchase करनी पड़ेगी, 4 week का टाइम है, तो creditors के अंदर closing stock को add करना है, सिर्फ किस case में, new company के case में, existing में कुछ भी करने की देवरत नहीं है, ठीक है, एक बड़ा famous new company का question, study mat में भी है, इसी के अंदर थोड़ी manipulation करके RTP में दिया गया है, RTP में उसका answer गलत है, जब मैं RTP की video भी upload करूँगा, booster के बाद, उसमें वो answer मैं बता भी दूँगा के ठीक क्या होगा, यह इन्होंने profit and loss account दे दिया, लेकिन जैसे हम लोग लेते न, raw material से start करके वैसे नहीं दिया, उल्टा दे रखा है, sale दे दी, cogs लिख दिया, gross profit आगया, gross profit में से admin selling minus कर दिये, profit before tax आगया, फिर tax आगया 10,000 का, फिर profit after tax आगया, ठीक है जी, अब इन्होंने यह जो cogs है, उसकी कहानी यहां पर देती, कि cogs के अंदर material, wages, depreciation, इतना आगया, closing finish goods इतना है, हमारे पास 10% of goods produced, और यह 153 cogs है, ठीक है लिए, the figures given above relate only to finished goods, and not to WIP, कह रहे हैं, उपर जो हमने figures दी हैं, वो सिर्फ finished goods की दी हैं, उसमें WIP को हमने consider नहीं किया, भाई, income statement में, आपने WIP क्यों नहीं consider किया, वो तो करना चाहिए था, यानि आपका income statement गढ़ बढ़े, ओके, goods equal to 15% of the year of production in terms of physical unit will be in process, तो उपर यह जितना भी goods है, इसका 15% WIP के अंदर है, तो 15% WIP भी है, यानि 100 unit अगर finished goods की बनी है, तो 15 unit WIP की बनी है, ठीक है, on the average requiring full material, जिसमें material तो पूरा लगा हुआ है, but 40% of other expense, यानि labor overhead वगेरा 40% लगेंगे, ठीक है, company believes in keeping material equals to two month, all expenses paid one month in advance, supplier of material extend 1.5 month credit, sale will be 20% for cash balance on two month credit, 70% of income tax paid in advance, and in quarterly installment, the company wishes to keep 8000 cash, 10% added to estimated figure for unforeseen contingency, prepare an estimate of working capital on, cash cost basis, अब इसमें हमें क्या गरना पड़ेगा, हमें इसमें income statement को revise करके बनाना पड़ेगा, और cash cost basis पर बनाना है, बड़ाई simple है, देखे, इन्होंने WIP इसमें consider नहीं किया, जो total quantity का 50% है, 15%, material complete लगा है, labor overhead 40% है, तो बड़ाई simple है, यह हमारे पास है material, labor, depreciation हमें लेना नहीं है, ठीक है जी, तो अब जाए देखे, income statement हमारे का सोज़े, material, 84,000 इन्होंने लिया है, ओके, यह finished goods का है, अब WIP भी तो बनाना पड़ेगा, तो WIP इसका 15% है, और completion stage complete है, यानि 100% लगा हुआ है, ठीक है जी, यह आगे material total, 84,000 प्लस 15%, 96,600 का होगे material, अब wages and manufacturing expense, यह आगे हमारे पास, amount है, 60 to 500, यह finish goods का दिया हुआ है, तो कोई बात नहीं, 15% WIP में भी लगा होगा, और कहरें, completion stage 40% है, इसकी 100% नहीं है, तो यह वाला तो 100% पर है, पहले हमने निकाला कितना WIP है, 15%, और उसमें percentage कितनी लगी है, 40%, तो 62,500, into 15%, into 40%, 3,750 आ गया, यह हमारे पास आ गया, 66,250, depreciation हमें लेना नहीं है, यह होगी cost up to factory, factory तक की cost हमारी कितनी लग गई, तो 96,600, 66,250, यह होगी, 162,850, अब इसमें से minus करेंगे WIP, तो WIP कितना है, इसमें इतना material, इतनी labor और expensive लगे हैं, तो 84,000 का 15%, 12,600 तो material का है, और 62,500 का 15% का 40%, 3,750 लेबर और expense के हैं, तो 12,600 प्लस 3,750, 16,350 हमारे पास WIP का है, यह होगी cost of production, cost of production 162,850-16,350, 146,500 cost of production आ गया, जिसमें depreciation नहीं लिया हमने, और आप यहाँ पर check करिए, यह भी इतना ही आएगा, बस इसमें WIP नहीं था, 84,000 प्लस 62,500, 146,500, तो यहाँ भी 146,500 ही था, अभी भी 146,500 ही है, बस इन्होंने यह Medadian और लेबर के लिए down to IP नहीं जोड़ा था, पहले down to IP जोड़कर income statement में दिखाना था, फिर minus करके closing stock दिखाना था, cost of production आ गया, अभी इसमें से finish goods minus करेंगे, question ने काए 10% of production है, यह 10% है, तो ठीक है, 146,500, finish goods आ गया, यह आपके पास आ गया, 131850, COGS, इसमें admin और selling को जोड़िए, आपके पास पूरा income statement तयार हो जाएगा, हमें income statement में income tax नहीं दिखाना होता, 14 and 13, 14,000, 13,000, यह आपके पास cost आ गई, 131850, plus 14 and 13,000, तो आपके cost आ गई, 158850, यह income statement इस तरीके से बनना चाहिए था, अब हमें निकालना है इसके बाद के जो period हैं, उसमें कोई दिखकत नहीं है, raw material 96,600 हमने निकाल दिया, अपनी income statement में, यह आगया यहां पर हमारे पास, 96,600 का हमारे पास 2 by 12, दो महीने का था आ गया, WIB हम पहले ही निकाल चुके हैं, 16,350, यह रहा, finish goods हम पहले ही निकाल चुके हैं, 14,650, यह आ गया, कोई दिखकत नहीं है, debtors, जितनी भी हमारी total post आई है, 158,850, यहां पर आ गई है total post, 80% ही credit sale है, 80% आगई 2 by 12, यह भी आ गया, जो खर्चे हैं वो सब 1 month advance थे, तो सारे खर्चे 1 month advance ले लिए, यहां तक कोई दिक्कत नहीं, cash balance 8,000 आ गया, अब एक तो आपको creditors का धियान रखना है, creditors में हम 96,600 तो लेंगे यह बता, जो material consumed हुआ है, raw material consumed, प्लस closing stock लेंगे, जो हमने अभी निकाला है, 16,100, तो 96,600 प्लस 16,100, फिर टाइम से multiply करके निकालते के, अब एक point है income tax का, income tax का point देखे के क्या लिखा हुए, हमारा जो provision for tax है, इस question के अंदर, वो provision for tax है, दस अजार रुपे है, पूरे साल का, ठीक है, question कह रहा है कि इसका 70%, 10,000 का 70% हमने pay किया है, ठीक है जी, तो 70% दिया, इसका अंदर 30% नहीं दिया, तो हमारे पास जो 30% है, वो provision for tax liability में आ जाएगा, तो 10,000 का 30% जो आपने नहीं दिया, वो provision for tax आपके लिए liability होगी है, ठीक है, अब कह रहे हैं, जो हमने 70% दिया है, यानि 7,000 रुपे, वो advance जाता है quarterly installment में, तो quarterly installment में अगर आपका advance जा रहे है, तो एक installment हमेशा advance में लेगी, पहली installment थी, वो advance में आगे, जब वो खतम हो गई, set off हो गई, फिर दूसरी installment advance में लेगी, तो एक installment आपकी advance में चल रही होगी, 1750 का income tax आपका advance में अभी वी चल रहा होगा, तो advance tax आगे आपके पास 1750 कोशन खतम हो गया, एक हमारे पास बड़ा famous कोशन चलता है, domestic company और export वाला, यह एक जाम में पूछा जाता है, 10 marks की इसकी वेटेज जाती है, the management of trucks company limited, is planning to expand its business and consult you to prepare an estimated working capital statement, record of the company reveals the following annual information, the records of the company reveals the following annual information, sales, इन्होंने यहाँ पर sale दी हुई है, domestic sale, एक महीने के उधार पर 18 रुपे की, और export sale, तीन महीने के उधार पर, आठ लाग, दस अजार की, और बोला है कि जो sale price है, वो domestic sale से 10% कम है, यानि अगर आप domestic, यानि इंडिया के अंदर कोई चीज 100 रुपे की बेच रहे हो, तो export करते time उसे 90 रुपे की बेच रहे हो, तो देखे, आप चीज 100 रुपे की बेचो, या 90 रुपे की बेचो, cost सेम रहती है per unit, जैसे मानदो ये calculator है, ये 70 रुपे में बनाए, अब मैं इंडिया के अंदर इसको 100 रुपे में बेच रहे हो, इंडिया के बाहर इसको 90 रुपे में बेच रहे हो, बनाए ये 70 रुपे क लेगिन पेमेंट वेजिज लिखा है, half month, वेजिज की अमाउंट देदी 540, लेगिन पेमेंट ओफ मैनिफेक्टरिंग एक्सपैंस देदी है, 765, लेगिन पेमेंट ओफ एडमिन देदी है, बनमन्त और अमाउंट देदी 180, सेल प्रमोशन एक्सपैंस, क्वाटरल्डी लेगिन पेमेंट ओफ मन्त तो देखकर ऐसा लग रहा है, यह आउट इस्टेंडिंग वेजिज 540,000 है, पढ़ने में ऐसा लग रहा है, पर एक्चुल बात यह नहीं है, एक्चुल बात है कि वेजिज पूरे साल की 540,000, मैं आपको इसे प्रूब करके बताता हूं कैसे, यह डिजाइनिंग की गलती है, ऐसे लिखा नहीं होना चाहिए, लिखा होना चाहिए, ऐसे काइदे में जहां लिखा होना चाहिए, वेजिज 540 है, ब्रैकिट में पॉलिसी होनी चाहिए, कि लेगिन पेमेंट हाफ मन्त है, ऐसे, तो यह ब्रैकिट में होनी चाहिए पॉलि Ma haaf maanth लिखा हुआ है 5,40,000, अगर यह outstanding wedging है 5,40,000 जो आधे महीने की है तो तो पूरे साल की वेज़ि़ कितनी होगी अगर आधे महीने की वेज़ि़ 5,40 है तो पूरे साल की वेज़ि़ हमारे पास होगी एक करोड 29,60 तो इसका महला हमारी वेज़ीच वन करोड 29,60 तो इतनी तो आपकी सेल भी नहीं है आपकी तो टोटल सेल ही 18 और 28 लाग 10,000 रुपए है तो सेल ही 26 लाग 10,000 एक डिल करोड की वेज़ीच कैसे हो सकती है तो लिखने में गलती क्यों है डिजाइनिंग में गलती है ऐसे नहीं लिखा होना चाहिए पर यह कोश्चन आज का नहीं है दस साल से पूछा जा रहा है और इस्टडी मैट में भी दस साल से है तो यह ऐसे ही लिखा हुआएगा और एक याम में आता रहता है ठीक है तो यानि यहाँ पर चित्ती भी वेज़ीच वगरे लिए यह वे कर ली जे और डैप्रीशेशन को भी इगनॉर एगनौर कर दिजी अगर आप डैप्रीशेशन को एगनौर कर वा रहे हैं तो इसका मतल़ कोकि हमें और प्रीशेशन के 40 admin expense 765 इन्होंने इस question के अंदर जो admin expense है उसको related to production माना है तो related to production admin expense दो दरीके के हो सकते है related to production और not related to production दो ऐसे question हैं जिसमें ICI ने related to production माना है वो दोनों question में बता देता हूं आपको एक question तो है आपका domestic और export sale वाला तो आप भी related to production मान लेना कोई रिक्कत नहीं है और दूसरा है जिसमें दो साल का data दिया जाता है इसके बाद में वही question करने वाले हैं तो यह दो question है जिसमें related to production माना गया है आपको यह याद रखना होगा कि related to production माना है वरना आपका answer कर बढ़ हो जाएगा तो exam में यह दो question है सिर्फ यही दो question है इसके इलाबा बाकी सब जगे पे not related to production माना गया है अब फर्क क्या पढ़ेगा अगर not related होता तो cogs यहां की जगे यह आता cogs के बात और cogs के amount बदल जाती तो फर्क पढ़े आता question के अंदर तो आपको धियान रखना है कि इसमें related to production माना है ठीक है जी जुड़ गए सारे इसमें कोई दिमाग नहीं लगाए गया यह question में 675 547 65 180 और 112 500 सीदे दियो है ठीक है अब question हमसे कह रहा है रो मेटेरियल वनमंद का है कोई दिक्कत नहीं finish goods वनमंद का है कोई दिक्कत नहीं डैटर्स का गेम है वो मुझे सिखाना है आपको और इसके बाद में sales promotion expense आपके एक quarter के advance है कोई दिक्कत नहीं क्रेडिटर्स आपके नई कंपनी नहीं है एक जिस्टिंग कंपनी है तो सीध है जित्ता रो मैटेरियल कंग्यूम्ड है कोई दिक्कत नहीं दिक्कत नहीं कोई डिक्कत नहीं है अब हमारे पास इसमें कोई ल में निखिए हुई है, the company keeps one month, this is this, and believing in keeping two lakh fifty thousand available to it, including overdraft limit seventy five thousand, कह रहे हैं कि company ये चाहती है, कि उसके पास धाई लाग रुपे हो, cash balance, including overdraft limit seventy five thousand, जिसमें हमारे पास overdraft का seventy five thousand की limit है, अब मुझे एक बात आता ही है, आप चाहते हो कि आपके पास थाई लाग रुपे cash रहे, यानि liquidity थाई लाग रुपे की रहे, और आपके पास एक credit card है, जिसमें 75 thousand की limit है, यानि आप जब भी credit card से चाहो, 75 thousand रुपे निकाल सकते हो, या उससे shopping कर सकते हो, तो मुझे बताइए, आप total थाई लाग रुपे चाहते हैं, अपने पास liquidity जिसमें से credit card के अंदर 75 thousand है आपके पास, तो बताइए, आपके पास cash कितना होना चाहिए, तो 2,50,000 माइनस 75,000, आपके पास cash balance 1,75,000 होना चाहिए, क्योंकि credit card भी तो liquidity को represent करता है, तो यहाँ पर भी ऐसे ही overdraft limit भी liquidity को represent करती है, और आगे mention भी कर दिया, not yet utilized by the company, यानि credit limit intact है, उसमें से भी कुछ भी इस्तमाल नहीं किया, यानि आपके credit card से आपने भी कोई payment नहीं किये, तो 75,000 की limit आपके पास है, तो 5,500,000 की जड़त की question के अंदर, cash balance में, 5,500,000 में से हम वो 75,000 की limit अटा देंगे, सिर्फ 175 हमें cash रखना पड़ेगा, ठीक है, अब मुद्धा आता है, जो debtors हैं उनके उपर, देखिए, basically debtors को हम value करते हैं, cost पर, ठीक है, तो debtors को आप cost पर value करते हो, मैंने आपको बताया, कि ये calculator 70 रुपे का है, इसको मैं 90 रुपे में बेचूं या 100 रुपे में बेचूं, ये रहेगा तो 70 रुपे का ही, तो अब मेरे को cost को apportion करना है, मेरे को debtors की cost निकालनी है, debtors दो तरीके के हैं, एक domestic, और एक export sale वाले, ठीक है, अब देखिए, इसमें जो हमारे C और GS है, वो दोनों में same लगा होगा, पर unit, ओके, तो question में क्या दिख रहा है हमें, question के अंदर हमारे पास, अठारा लाग की sale है domestic की, और export sale है 8 लाग 10 जार की, और ये 8 लाग 10 जार की sale जो है, इसमें price 10% गिरा हुआ है, तो आपको दोनों को equivalent level पर लाना होगा, यानि कि आपको, या तो आप 18 लाग को इसके level बे ले जाईए, 10% price गिरा दो, तो 18 लाग का 10% price गिरा है, ये हमारे पास आगया, 16,20,000, तो आप कहतो, domestic sale 16,20 है, 10% price गिरा कर, और export sale 8 लाग 10 जार है, ratio होगे 2 और 1 का, ठीक है, या फिर आप कर सकते हो, कि domestic sale में conversion कर लो, export sale का, कि export sale है 8 लाग 10 जार, जो domestic price का 10% कम है, यानि 90 परसेंट पे तो 9 लाग की sale होगी, equivalent, तो या इसको 9 लाग रुपे बना लो, कि 9 लाग के बरावर, तो दोनों को same level पर लाना पड़ेगा, या तो दोनों को domestic sale के level पर ले क्या हो, या दोनों को आप export sale के level पर ले कर आओ, क्योंकि दोनों के पीछे लगने वाली cost तो same है, calculator 70 रुपे का है, आप 90 में बेचो या 100 में बेचो, इस calculator की cost 70 रुपे पर unit है, तो हमारे पास इसका बड़ा simple सा तरीका रहता है, डेंटर्स का, आप क्या करेंगे, domestic और export के बीच में आपको ratio बनाना है, तो 2 to 1 का ratio आएगा कैसे, domestic sale है 18 लाग, जो export sale है, 8 लाग, 10 अजार, उसको आप equivalent बना लीजे, domestic के, तो ये आपकी हो जाएगी 9 लेग, तो 18 लेग की domestic, और export sale हो गई 9 लेग, तो 18 इस्टू 9, यानि 2 इस्टू 1 का ratio आगया, अब जो भी आपके पास COGS है, question में, 21,60,000 का COGS है, उसको 2 to 1 के ratio में बाढ़ दीजिए, तो 21,60,000 पे divided by 3 multiply by 2, इसका आजाएगा, और 21,60,000 divided by 3 into 1, इसका आजाएगा, divided by 3 into 2, या आगया 1440, और या आगया 7.2 लेग, तो ये इन दोनों के मीच्छे में COGS बढ़ गया, तो selling expense, sale के ratio में बढ़ते हैं, देखो, मालो मेरा 5% commission है, तो अगर मैं 100 रुपे की चीज बेचूँगा, तो 5 रुपे commission लूँगा, 90 रुपे की बेचूँगा, तो 4 रुपे 50 पैसे commission लूँगा, commission 5% है, तो selling expense जो generally होते हैं, वो sale price से link होते हैं, तो selling expense को आपको sales के ratio में बढ़ना है, यानि 18 is to 8.1 के ratio में ही selling expense बटेंगे, तो हमारे पास selling expense कितने रुपे दिये हुए हैं, 1,12,500, 1,12,500 के selling expense हैं, 18 plus 8.1 हो गया, 26.1, multiply by 18 इसका आ जाएगा, और 1,12,500 divided by 26.1, multiply by 8.1 इसका आ जाएगा, तो है आ जाएगा, 1,12,500 divided by 26.1, multiply by 18, 77,586 और 8.1, 34,914, तो 7.2,34,914 को जोड़ी दिये, 14.4 और 77,586 को जोड़ी दिये, तोनों debtors की cost निकल कर आ जाएगी, इसमें debtors की cost निकाल नहीं ज़़ू दिये, तभी फिर उनके हम credit period से multiply करके, उनको value कर पाएगे, तो 14.40 प्लस 77,586, इसकी cost होगई 15,17,586, और 7,20,000 प्लस 34,914, इसकी cost होगई 75,4914, आप दोनों को जोड़ेंगे अगर, तो आपके पास 22,72,500 आ जाएगा, जो हमारी total cost है, हमारी total cost है, 22,72,500, तो यह मैंने दोनों debtors की बीच में split कर दिये, split कैसे करनी है, फिर से बता रहा हूँ, important question है, जो COGS तक का घर्चा है, उसे तो आप बाटेंगे, equivalent बना कर, यानि 18,00,000 की domestic है, और आपकी export है 8.1, तो 8.1 को 9,00,000 बना लो पहले, वो 90% है न, यहां फिर 18,00,000 और 8.1 है, तो 8.1 को 8.1 रहने तो, और 18,00,000 को 10% कम करके 16.2,00, बना लो, ratio to each to one ही रहेगा, तो दोनों को एक ही level पर लाना पड़ेगा, उसके बाद में बटेगा, COGS तक का खर्चा, और selling expense, actual sale के ratio में आप बाट देंगे, अब यह दोनों चीज़े जोड़ दी जाएंगी, यह आपके पास post आ गई, बस, जो debtor हैं हमारे पास, domestic debtor, उनका एक महीने का उधार है, जो export debtor है, उनका तीन महीने का उधार है, तो बहुत famous question है, और exam में आता रहता है, 10 marks पहाएगा, एक है BBQ 31, इस question की एक बड़ी महीदार खासियत है, इस question की खासियत यह है, कि यह RDP, MTP, study mat, सब जगे पर है, पर exam में आज तक नहीं पूछा गया, किसी भी दिन पूछा जा सकता है, देखते हैं question, एक नया project हमने start के है, तो यह new company का question हो गया, तो 12,000 यूनिट पर यह आपको पहानी बता रहे है, material 40 रुपे पर यूनिट है, labor and variable expense 20 रुपे है, fixed manufacturing expense 6 रुपे पर यूनिट है, तो fixed खर्चे को हमें convert करना पड़ता है, टोटल अमांट में, यह 72,000 हो गया, अब यह 72 रहेगा, चाहे हम 12,000 यूनिट बनाओ, 4,000 बनाओ, 5,000 बनाओ, इसके बाद में depreciation 10 रुपे है, तो fixed खर्चा होता है, तो एक लग भी से जार रुपे का depreciation आ गया, इसके बाद fixed admin expense 4 रुपे है, तो basically यह 48,000 रुपी जो गया है, okay, selling price 96 है, selling expense 5 रुपे हैं, जिसमें 80% variable है, तो 5 रुपे में 80% यानि 4 रुपे पर यूनिट variable हो गया, और 1 रुपे पर यूनिट fix हो गया, तो fixed खर्चे को हमें convert करना होगा, 12,000 यूनिट हैं, तो 12,000 यूनिट पर 1 रुपे से 12,000 का खर्चा हो गया, तो हमारी जिन्ते भी fix खर्चे होते हैं, उनको हम total में निकाल लेते हैं पहले, तो selling expense 12,000 fix हैं, manufacturing expense 72, depreciation 120 और admin expense 48, ठीक है, अब ये आप unit कम बनाओं ये ज़्यादा बनाओं, ये amount change नहीं होगी, इसके बाद मैं question कह रहा है कि year 1 और 2, दो साल का data दे रहे हैं, production in units, number of sale unit, तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ opening stock, यहाँ पर लिख रहा हूँ total unit, और यहाँ लिख रहा हूँ closing stock, जब आपने काम start किया तो opening stock 0 होगा, आपने 6000 unit बनाई, total कितनी हैं आपके पास, 6000 unit, इसमें से आपने 5000 बेच दी, closing stock कितना होगया, 1000 unit, अब यही 1000 unit अगली वाल का opening stock बनेगा, तो जब हम नया काम start करते हैं तो opening stock नहीं होता, लेकिन उसके बाद हमारे पास opening closing stock रह रहे हैं, 1000 आगया हमने 9000 बनादी, तो total होगी आपके पास 10,000, 8500 इसमें से बेच दी, तो 1500 का closing stock होगया, ठीक है, अब आपके पास में stock material का बोला है, 2.25 month, WIP 0 है, ignore करना है, debtors 1 month average sales दिया है, तो 1 month लेना है, और बोला है average sales, तो यह sale value पर valued होंगे, क्योंकि question ने किलियर लिखा हूँ है, कि sales पर लेना है, इसके बाद में cash balance 10,000, creditor 1 month की purchase, और creditor for expense, 1 month average of all expense, तो जितने भी expense है, वो एक महिने के out extending हो जाएंगे, depreciation को छोड़ का, ठीक है, अब question कहा रहा है, आपको projected income statement बनाना है, और working capital बनानी है, ठीक है, तो हमारे पास, यहां आपने लिख लिख लिए, production और sales, 6,000 unit और 9,000, विकी हैं 5,000 और 8,500, तो raw material 40 रुपे पर unit है, 243,60 आ गया, direct labor और variable expense हमारे पास 20 रुपे पर unit है, यह आपके पास 120 और 180 आ गया, fixed manufacturing expense, depreciation और admin, agility जाएंगे दोनों जगा पर, उसमें कोई change नहीं होगा, ठीक है, यह हमारे पास cost of production आ गया, यह वो दूसरा question है, जिसमें ICI ने admin expense को related to production माना है, तो हमारे पास दो ही question है, जिसमें related to production लिया जाएगा, एक दो domestic और export sale वाला, और दूसरा working capital का, यह दो year वाले data में, इसमें admin को related to production माना है, यह question कभी आया है नहीं, पर पूछा जा सकता है, अब इसके बाद में हमारे पास cost of production आ गई, 6 lakh पहले year की, इसकी 780 आ गई, opening stock नहीं है इसमें, 6 lakh आपका आ गया, अब closing stock निकालना है, बड़ा simple है, 6 lakh की cost है 6000 unit पर, तो 1000 unit की cost कितनी होगी, 1 lakh, यह closing stock हो गया, और यह आ गया COGS, तो ठीक है, यहाँ पर कोई रिक्कत नहीं है, पहले उसमें, तो 6 lakh और 780 तक कोई रिक्कत नहीं, opening stock 0, 1 lakh रुप है closing stock, 5 lakh का COGS, अब यह जो closing stock है, यह अगले साल का opening stock बन जाएगा, ठीक है, अब हमारे पास, year 2 में stock valuation के दो तरीके हैं, एक है FIFO method, और एक है weighted average, मैं दोनों तरीके साब को बता रहा हूँ, अगर आप weighted average लेते हो, तो total cost कितनी, 880, total units कितनी आपके पास, total unit है, 9000 बनाई है, 1000 opening, 10,000 total units है, ठीक है दी, 10,000 total unit है, 1500 closing stock है, तो आप जादेखे, 880, divide by 10,000, multiply by 1500, 1 leg 32,000 आगिया दी, closing stock, अगर आप निकालते हैं, FIFO method से, तो FIFO method में हम क्या करेंगे, FIFO method के अंदर, आप लोग ये मानेंगे, कि जो opening stock है, वो तो बिग गया, और जो current stock है, current production है 780 का, जो 9,000 unit आपने बनाई है, इसी में से 1500 units का closing stock है, 780, divide by 9,000, multiply by 1500, तो ये हो गया, 1,30,000 का stock, तो अगर FIFO लेंगे, तो closing stock 130 आएगा, weighted average लेंगे, तो 132 आएगा, सर हमें कैसे पता चलेगा, कौन सा लेन है, question के अंदर ICI, एग्याम में mention करेगा, वरना 2 suggested बन जाएंगे, एक weighted average से, और एक FIFO से, तो ICI को बताना पड़ेगा, कौन सा method है, अगर नहीं दिया हुआ, तो आप जिस भी method से लिखे हैं, exemption लिख दीजिएगा, क्या हमने weighted average से किया है, यह हमने FIFO से किया है, suggested answer दो आएंगे फिर, एक FIFO से आएगा, और एक weighted average से आएगा, तो ICI लिख के देगा, जब यह question आएगा, क्योंकि यहां पर FIFO यह weighted average, दो में से कोई एक method लग सकता है, अब इसके बाद में variable cost आगी, कोई दिक्कत नहीं है, fixed cost fix रहेगी, 12,000 ठीक है, cost of sale आगई, sale कर दिया, profit or loss आगया, अब हमें निकालनी है, इसकी working capital, ठीक है जी, तो working capital के अंदर, आपके पास, raw material का stock 2.25 मन्त है, debtor बन मन्त के हैं, sale पर लेने, 10,000 का cash है, creditors एक महीने के हैं, purchase के, और बाकी सारे expense, एक महीने के आजेंगे, ठीक है, तो raw material जित्ता भी था आपके पास, जैसे ये था 240, multiply by 2.25, divide by, 2.4 lakh, multiply by 2.25, divide by 12, यह आपके पास 45 आजाएगा, ऐसी second year का, 240 into 2.25, divide by 12, यह 45 और 67, 27,500 आ जाएगा, finished goods निकला हुआ है, question के अंदर ही, यहां पर, 1,00,000 और 132, ठीक है जी, debtors, sale value पर लिये हुए, 40 और 68 आ गए, cash balance दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, अब यह जो creditor और outstanding expense है, इसमें देखे, creditor पहले साल के, पहले साल का, raw material consumed कितना है, 240, okay, 2,40,000, closing stock कितना है, 45,000, opening stock कितना है, zero, क्योंकि company नहीं है, okay, तो raw material consumed, plus closing stock, opening stock का सीन नहीं है, और creditor है, बन मन्त के, यह देखे कितना आगए, 240, plus 45, divide by 12, यह आगए, 23,750, पहले साल के हो गए, अब second year के अंदर, second year में company, आपके नई company नहीं है, existing company है, तो existing company में, हम यह assume करते हैं, कि opening closing stock, एक बरावर होगा, लेकिन वो हमारी assumption है, तो opening closing stock के बरावर होगा, वो हमारी assumption है, यह हम assume करके चल रहे हैं, इसका, यह तब हो assume के अज़िया है का, जो question में दिया ना गया हो, यहाँ पर question के अंदर, opening closing stock साफ साफ दिख रहे हैं, यह देखिए, पहले साल का, raw material का closing stock है 45, second year का है 67,500, तो यहाँ पर हमें, assumption नहीं लेनी, बलकि, दी हुई figures पे निकालना है, तो second year की purchase किती आएगे आपकी, second year की purchase में, 360 आपके पास हो गया, raw material consumed, अब बताई, plus closing stock, 67,500, minus opening stock, बताई, first year का closing ही opening stock बन जाएगा, अब credit निकलेंगे, 360 plus 67,500, minus 45,000, 382,500, वन मंत का निकाँ, दीजे 1 by 12, divide by 12 वा गया, 31875, यह हमारे पास आगए, creator, इसके अलावा जो outstanding expense है, सारे खर्चे जोल डीगे, depreciation को मत जोड़ना, और 1 by 12 कर डीगे, question खतम हो जाएगा, ओके, इसके बाद में हमारे पास है, यह last question बचा हुआ, double shift का एक, और working capital का the end हो जाएगा, यह question है, जो मैंने बताएगे, नहीं मैं से एक आएगा, इसके बाहर से नहीं आएगा, जो कुछ हुई, और एक question का पका मिलेगा, एक हमारे पास concept है, impact of double shift, आज तक नहीं पूछा गया, लेकिन study mat में दिया हुआ है, question भी अच्छा है, तो यहाँ पर हमारे पास impact of double shift, production और sale double हो जाएगी, variable खट्चे double हो जाएगे, fixed cost पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, raw material double हो जाएगा, WIP बात करेंगे, finished goods double, debtor double, prepared double, variable वाले, fix वालों पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ऐसी outstanding variable वाले double, fix पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, creditor double हो जाएगे, बड़ा simple सा concept है, किसी के भी बारे में पूछे, अगर वो चीज variable है, तो double हो जाएगी, और अगर वो चीज fix है, तो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जैसे rent fix है, तो outstanding rent भी fix रहेगा, प्रिपेट रेंट भी fix रहेगा, अगर मान लीजिए वेजिज है, तो variable है, तो outstanding wages भी double हो जाएगी, वेजिज का खच्चा भी double हो जाएगा, creditors है, उनसे raw material मंगवाते हैं, तो raw material variable है, वो भी आपका double हो जाएगा, अब एक term आती है WIP stock, इसके लिए पूछ सकता है, WIP stock पे कोई फर्क नहीं पड़ता है units में, ऐसा क्यों होता है जड़े यह देखे, यह मेरी factory है, इसमें pipeline है, यहां से raw material का input होता है, इसमें process होता है वो, और यहां से finish goods का out होटा जाता है, ठीक है, अब इस pipeline की capacity मान दीजिए, हम cold drink को process कर रहे हैं, 5000 liter की cold drink हम एक वार में process कर सकते हैं, अब आप एक बात आदा यह, आप एक shift में काम करो, दो shift में काम करो, तीन shift में काम करो, आप एक घंटे काम करो, या दस घंटे काम करो, इस pipeline के अंदर, जो इसकी capacity है 5000,000 liter, उतना ही material एक वार में process होगा, तो आप factory में कभी भी जाओगे, इस pipeline के अंदर आपको 5000 liter की process होता हुआ मिलेगा, इसका time से लेना देना नहीं है, बल्कि इसका capacity से लेना देना है, तो factory की जो capacity है, WIP को process करनी की वो उतना ही कर सकती है, मान लो एक factory के अंदर 10 गाड़ियां बन सकती है, तो आप एक shift में काम करो या दो shift है, factory के अंदर आपको 10 गाड़ियां बनती भी दिखाई देंगी, वो जल्दी बनेंगी, उसके आद दूसरी 10 आ जाएंगी, पर factory के अंदर WIP जिसकाम बोलते हैं, वो आपका 10 cards है, तो 10 ही रहेगा, finish goods double हो जाएगा, region fast काम होगा, double shift में काम होगा, तो गाड़ियां जल्दी बनेंगी, तो finish goods double हो जाएगा, पर WIP उतना ही रहेगा, तो double shift में WIP के उपर कोई भी change नहीं होता units में, तो इसके question दिया हुआ है, कितना important नहीं है, और बड़ा question भी है, तो कभी भी पूछेगा, तो भी पता नहीं है, आपकी attempt में पूछे ले, तो करके जारे हैं इसलिए, इसे एक बार देख लीजेगा, इस पर जादा ध्यान मत दीजेगा, बस एक बार करके छोड़ देना, इसकी उम्मीड जादा नहीं है, पर question बहुत अच्छा है यह, Sumrine Enterprise has been operating its manufacturing facility, till 31st March 22, on single shift, ठीक है, cost of material 6 रुपे per unit है, wages 5 रुपे per unit है, जिसका 40% fix है, तो fix हो गया इसका 2 रुपे, और variable हो गया 3 रुपे, overhead आपके 5 रुपे हैं, जिसका 80% fix है, तो 4 रुपे हो गया fix, और 1 रुपे हो गया variable, profit 2 रुपे है, 18 रुपे sale price है, sale हमने की है, 4,32,000 रुपे की, तो आपकी 4,32,000 की sale है, sale price है 18 रुपे, इसका मतलब आपने, 24,000 unit बेची है, ओके, ये तब बेची हैं आपने, जब आप single shift में गाम कर रहे हो, ठीक है, इसके बाद में कह रहे है, raw material 36,000 का stock है, WIP prime cost पर value हुआ है, 22,000 का है, तो prime cost किसको बोलते हैं, material प्लस wages को prime cost बोलते हैं, तो ये हो गया, 6 और 5 रुपे, 11 रुपे पर unit आपकी, prime cost आगए, 22,000 रुपे का आपका WIP है, इसका मतलब 2,000 unit WIP में आपकी रहेंगी, 11 रुपे पर unit से 2,000 unit, 22,000 रुपे हो गए, 2,000 unit आपकी WIP में रहेंगी, ये double shift होने के बाद भी 2,000 unit ही रहेंगी, unit पर फरक नहीं पड़ेगा, finished goods 72,000 है, और debtors, 1,8,000 रुपे के, sundry debtors लिखा हुआ है, यानि ये इनकी cost नहीं है, बलकि इनकी amount है, तो 1,8,000 रुपे के debtors है, 18 रुपे sale price है, तो इसका मतलब debtors, 6,000 unit के आपके पास debtors ही है, तो अब question कहा रहा है, in view of increased market demand, it is proposed to double production, अगर आप double production करेंगे, तो आप 48,000 units बनाएंगे, ठीक है, by working an extra shift, it is expected that 10% discount will be available from supplier on raw material, तो आप माल ज़्यादा खरी देंगे, तो 10% discount raw material पर आपको मिल जाएगी, तो वो 6 रुपे की जगे, 5 रुपे 40 पैसे में आपको मिलने लगेगा, ठीक है, in view of increased volume of business, selling price will remain the same, the credit period allowed to customer will remain unchanged, credit available from supplier will remain same 2 months, lag in payment of wages continue to happen, बाकि कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है लिए रुपे लिए तो एससे the additional working capital requirement, if the policy of increased output is implemented, assessment of impact of double shift for long term, as a matter of production policy, तो करें double shift में क्या फर्क पड़ेगा, long term में वो बताना है, यानि पहले साल में क्या फर्क पड़ेगा, वो मत बताओ, पहले साल में तो हमें WIP, मतला हमें finish ओर स्वी जादा बनाना पड़ेगा, units जादा बनानी पड़ेगी, इसमें सबसे पहले हम बनाएंगे, income statement, raw material, वेज़िज, और आपके पास raw material गया 6 रुपे, double shift में वही हो जाएगा, 540 पैसे, variable overhead 3 रुपे हैं, 3 रुपे ही रहेंगे, यहा 48,000 हो गए, जो fix हैं, वो 96 के 96 ही रहेंगे, fix पर कोई फर्ख नहीं पड़ेगा, तो variable खर्चा 72 का 144, fix खर्चा 48 का 48, variable खर्चा 24 का 48, fix 96 का 96, raw material भी double हो जाता, raw material भी double हो जाता, अगर question ने यह ना कहा होता, कि 10% discount मिल गई है, तो raw material था 1,44,000, वो यहाँ पर 2,88,000 हो जाता, पर question में कहा है, 10% discount मिल गई, तो 10% discount मिलने के बाद, वो 259,200 का हो गया, तो जित्ते भी fix खर्चे हैं, वो same रहेंगे, दोनों shift में, variable वाले double हो जाता, ठीक है दिए, अब इसके बाद में हमारे पास, हमें बनाना है statement of working capital, तो study mat ने 3 column बनाए है, पर unit भी दिखा रहा है, number of units भी, total भी दिखा रहा है, आप सिर total का column दिखा है, तो भी चलेगा, बाकी तो question बहुत rare है, chances के आए, पर फिर भी अगर आगे, तो आप total का column बना की भी कर सकते हैं, अब देखिए, raw material का stock अभी आपके पास खित्ता था, raw material का stock था, आपके पास 36,000, यह आगे दी, raw material का stock 36,000, अब double हो जाना चाहिए, 72,000, लेकिन 10% discount है, तो आपका stock हो गया, 64,800 का, ठीक है, अब इसमें एक चीज़ आप समझेए, अजरा, बच्चा यह कहता है, कि सर उपर कई जही पर लिखा हुआ है, कि same period है, यानि raw material same period में रहेगा, supply and भी same period पर रहेंगे, दो महीने के, तो जब period same है, तो चीज कैसे बढ़ रहेंगे, पहले 24,000 यूनिट बनाते थे, मान लो एक महीने का उधार है, तो 2000 यूनिट हो गई, उधार पर, अब 48,000 यूनिट बना रहे हो, टाइम एक ही महीना रहेगा, लेकिन यूनिट 4000 हो जाएगी, तो period same रहेगा, लेकिन volume बढ़ जाएगा, तो सारी जो भी variable खड़े हैं, वो double, और आपके जो fix हैं, वो same रहेंगे, अब जाए देखिए, WIP stock 11 रुपे पर यूनिट थी अभी, 2000 यूनिट थी 22,000 की, अब आपकी prime cost कितनी है, अब आपकी prime cost 9 रुपे 40 पैसे, तो जब volume बढ़ता है, तो cost पर unit कम हो जाती है, तो 940 की आपकी अब value है, unit WIP की 2000 ही रहेंगी, ये समझानी के लिए इन्होंने तीन कोलम दियें, तो 2000 unit पर इसकी value आ गई, फिनिश खुट्स का stock आपके पास 72,000 रुपीच का था पहले, ये आगे 72, ये आगे दी 72,000, 72,000 था, 16 रुपे cost थी, तो 4500 unit थी, अब finish goods की unit double हो जाएंगी, तो finish goods की unit हो जाएंगी 9,000, और अब cost कितनी आ रही आपकी, 12 रुपे 40 पैसे, पहले 16 रुपे थी, तो 12 रुपे 40 पैसे से, अब आपका finish goods का stock, 111 600 का हो जाएगा, debtors आपके पास 6000 unit के थे, कैसे निकाला था हमने, 1,8,000 के debtor बताएं है, 18 रुपे के sale price पर, संड़ी debtors का मतलब होता है, sale price के लिखा हुआ है question में, तो unit आगी थी हमारे पास 6000, हमें अपने WIP statement में, cost पर दिखाना होता है, question जब तक नहीं बोलेगा, के value debt sale करो, तो हम cost पर दिखाएंगे, तो 6000 unit, 16 रुपे से debtor से 96, अब ये 12,000 unit के debtor हो जाएंगे, और cost होगे 12.4, इनकी value आ गई, ये हमारे पास निकल कर आ गई, इसके बाद में हमारे पास creditors, creditors पहले 24,000 के थे, अब 48,000 के हो जाने चाहिए, लेकिन 10% discount मिल गई है, तो price 10% कम है, इसलिए double नहीं हो पाएंगे, उससे 10% कम रहेंगे, तो 43,200 हो गए, अब हमारे पास outstanding wages और outstanding overhead, question ने का है, outstanding wages और overhead आदे महीने के रहेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, हमारे पास wages कितने रुपे है, variable or fixed zone और जोड़कर, 72 plus 48, 1,20,000 की wages है, आदे महीने की कितनी हो गई, 5,000 रुपे हो गई, ठीक है, यहाँ पर wages कितनी है, 144 plus 48,000, 1,92,000 की, आदे महीने का outstanding period है, 8,000 की हो गई, तो wages यहाँ 5,000 की, यहाँ पर 8,000 की outstanding हो जाएगी, तो यह 5,000, यह 8,000, ऐसे ही आपका overhead का, आप बता देंगे working capital में कितना change हुआ, काम खतम, question खतम, तो पूरे working capital में हमने basic क्या क्या देखा हो, और क्या क्या point थे, एक बार concept में जाकर देख लेते हैं, working capital के अंदर दो method हैं, operating cycle और component wise estimation, operating cycle है, R plus W plus F plus D minus C, इसके अंदर अगर cycle निकालने के लिए बोलेगा, तो raw material के लिए आप RMC, WIP के लिए cost of production, finish goods के लिए COGS, debtor के लिए और creator के लिए इसके बाद है component wise estimation, इसमें दो approach हो सकती है, total और cash cost, अगर इनको simplified way में देखें, तो depreciation prepaid outstanding कभी हो ही नहीं सकता, और working capital आपके पास में, total और cash cost approach से निकाल दी जा सकती है, cash cost हर जगे depreciation को ignore कर देगी, जबकि total approach WIP finish goods और debtor की valuation में, depreciation को consider करेगा, तो total approach में depreciation consider होगा, तीन चीज़ों के अंदर, WIP finish goods और debtors में, cash post में कहीं भी नहीं होगा, और किसी भी approach में out questioning और prepaid तो हो ही नहीं सकता, इसके बाद में हमारे पास scenario हो सकता है, existing और new business, तो new business के अंदर जो unit बेचोगे, वो भी बनानी पड़ेंगी, जो finish goods में रखोगे, वो भी बनानी पड़ेंगी, जो WIP में होंगी, वो भी बनानी पड़ेंगी, और जब creditor निकालोगे, तो raw material consume में, closing stock को जोड़ दोगे, काम खतम, यही हमारे पास पूरा working capital, अब आप लोग पूछ सकते हैं, कोई doubt हैं, तो इसके बाद हमें एक छोटा सा प्रेक लेने वाले हैं, और उसके बाद में अपला chapter देखेंगे, अगर राइटिंग में नहीं कर पा रहे हो, calculator पर कर लो, time है तो writing में कर लो, उससे बढ़िया तो कोई बात ही नहीं है, और सारे के सारे उन questions का चुनाव किया गया है, जो one of the best question है आपके पास, एक बच्चा कहा रहा है, टंडन कमीटी, टंडन कमीटी नहीं कोर्स में हट चुका है, ICI के study mat ने उसको हटा दिया है, हाझ जी, बीबीक्यू ट्वण्टी एट में कोस्ट आप प्रोडक्शन में एक लाख आठ जार यूनिट आनी चाहिए, तो एक लाख आठ जार ही तो हैं, हाझ जी, एक मिनट, अच्छा, ठीक है, एक लाख चार जार, ठीक है लिए, यह 1,4,000 है, लिखना है मेरे से गलबड़ी होती है, यहां टाइपिंग एरर है, यह एक लाख चार जार है यहां पर, ओके, हाझ जी, और, 45 लेट का रिड़क्शन, जितने दिन का रिड़क्शन हुआ है, उतने दिन का पैसा ब्लोक होना बंद हो जाएगा, तो पूरे साल में 18,90,000 का ब्लोक हो रहा था, 45 दिन का कितना ब्लोकेज है वो देख लो, वो ही डैटर से हैं, वो रिड्यूस हो जाएगा आपका, अगर क्रेडिट कार्ड वाली लिमिट यूज कर चुका है, तो पूरे थाई लाग रुपे लेने पड़ेंगे, अगर क्रेड कार्ड की लिमिट आपकी यूज हो चुके हैं, वो 75,000 वाली पूछने हैं, तो पूरे धाई लाग प्रोप्य आपको लेने पड़ेगे हैं ठीक है तो मेरे ख्याल से ब्रेक की जड़क पड़ गई होगी आप लोग को भी और ब्रेक ले लेते हैं हम लोग ब्रेक लिखता हूँ दूसरे चैप्टर पर रिसीवल मेनेजमेंट अब यह उपर जाएगा जो चलेगा वो उपर रहेगा रिसीवेबल मेनेजमेंट श्टार्ट होगा ब्रेक ले लेते हैं और ब्रेक है हमारे पास 15 मिनट का आराम से चायवाए पिलो आप लोग और अभी टाइम हो रहा है 11.43 पंदरा मिनट जोड़ लो 43 में 11.58 पर स्टार्ट करेंगे रिस्टार्ट अगला चैप्टर बहुत छोटा है मुश्किल से 30-35 मिनट में हो जाएगा मानस कह रहें कि admin को related to production लेना है वो एजम्शन मान कर करना है बिल्कुल वो एजम्शन डालनी पड़ेगी आपको BBQ29 में advanced tax का point 70% पैसा quarterly advance देते हो तो 10,000 का 70% 7,000 quarterly advance देते हो तो सिर्फ एक ही quarter current asset बन सकता है quarterly advance ने तो एक quarter का पैसा आपका current asset बन जाएगा यह PDF देते हैं यह टेली ग्राम पर available है अच्छा मैंने बता है यह टेली ग्राम पर मिल जाएगा CA नमी तरोड़ों पर तो हम लोग लेते हैं break एक छोटा सा और उसके बाद में मिलते है कर दो हम राद कर दो हम आए बता है कर दो हम आएफ राद है झाल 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 याल झाल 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 झाल